खबर चपराबियार से जहां आज अमनोर विधानसवाय के बलहा गाउं में एवा मनोहर पुर जखरी गाउं को जोड़ने वाले खास पटी पुल का रिरिक्षन करने ग्रामिनी वाक के इंजिनेर आयो थे वहीं अमनोर विधाय क्रिश्ण कौई मंटू भी उनके साथ मौजू जान जोकी में डालकर लोग इस पुल से गुजरते हैं सभी से निर्जात गिलाने हैं तो विधाय के द्वरा यह पहल किया गया इसे हर हाल में बनाया जाएगा वह इंबाट नियंतरन प्रवेक्षक छपरा द्वरा इसका निरेक्षन किया गया और बड़ी पदातकारी को ज आई बात पर लोग इसकूल भी नहीं था इसकूल भी आपी के देन है अग्षान में आई सोरे वास्ते की स्थेती देखके क्या लगी कि यहां कितने समय में पूल बंज जाएगा और यहां के लोगों को लाब मिल पाएगा कल हमेरे विभाग्य समिक्षा में हमें आदेश मिला है कि अस्थाल का निर्टिशन कर प्रतिवेदन दे अभी हम अस्थाल के लिए आये हैं और इसका हम प्रतिवेदन अपने उच्छादिकारियों को भीजेगा हमें हमाज का निदान हो तो कि बहुत बड़ी अबादी बालहा के से इधर खास पटी से लेकर बल्डी यहां तक ले जखडी तक ले इससे जुड़ती है पर्खंड में फ्याले से और पार के दिन में परकिर्तिक नहीं किर्टीम बारुत पनो जाता है इस पूल के चलते बार की स संभावना नहीं होती तभी बार हो जाता है इससे पूरा गाहों डूब जाता है तो उससे निज्यात थिजाने के लिए हम लोग का पहल है और उमीद है कि यह सब्सक्राइब पूल का निरक्षण में आए क्या कहेंगे हम नहीं आया है आदने श्कूटी इंजिनियर ज़स क्या है कि हम लोग जब भी रोड यहां बनाए इस गाहां में रोड नहीं था जब हम बना के आए तो पर साथ के दिन में बार के दिन में तीन फिर चार फिर पानी हिल कराना पड़ा था बर यह अफ्सोस हुआ हम उसको हाउस में ही बोले विदासभा में और कल मंत्री जी भी